नमस्कार, Uttarakhand राज्य के मध्य हिमालयी क्षेत्र से आप सभी सुधीजनों का EV TECH LOVER family में स्वागत है। मित्रों, इस चैनल के माध्यम से मैं आप सब लोगों के सानिध्य में एक पर्यावरण संरक्षण की मुहिम पर निकल पड़ा हूं, जिसकी टैगलाइन है हर घर एक EV, अर्थात प्रत्येक घर में कम से कम एक EV अर्थात बिजली वाहन हो, वो टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो। अगर ऐसा होता है तो हम सब लोग मिलकर पर्यावरण में जहरीला धुआं अर्थात कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन जाने से रोक सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा पुण्य का कार्य होगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि मैं एक राजकीय भूगोल शिक्षक हूं और मैं प्रत्येक दिन अपने एक छोटे से बिजली वाहन का प्रयोग कर इस चैनल के माध्यम से अपने अनुभव आप लोगों से साझा करता रहता हूं, जिसका उद्देश्य अधिक से अधिक लोगों को EV की तरफ बढ़ने के लिए प्रेरित करना है। मित्रों, आज के वीडियो के माध्यम से इस mission को गति प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसमें ये प्रदर्शित किया गया है कि कैसे पर्यावरण संरक्षण के पुण्य कार्य के साथ-साथ आप फॉसिल फ्यूल अर्थात डीजल पेट्रोल में जलते अपने धन का भी संरक्षण कर सकते हैं। और ये है वो बिजली वाहन जिसका रिव्यू हो रहा है।
ये देखिए, मैं स्क्रीन के पास आ गया हूँ, ये देख रहे होंगे आप।
स्क्रीन की ब्राइटनेस, अ, मैंने पूरी कर ली है, फुल कर ली है। और ये देखिए, अ, ये हम चले हैं सेवन जीरो वन एट, सात हज़ार अट्ठारह किलोमीटर अब तक ये गाड़ी पूरी चल चुकी है। और दोस्तों, मैं ऐप के माध्यम से भी इसे कंफर्म करूंगा कि ताकि कोई कंफ्यूजन न रह जाए, क्योंकि ऐप में भी सेम ही आपको मिलेगा, आ, कि इतने किलोमीटर हैं या नहीं, ये ऐप के माध्यम से आपको कंफर्म हो जाएगा। ये रहा दोस्तों मोबाइल ऐप, ये देखिए, ये मेरी, अ, गाड़ी का नाम है EV TECH LOVER और ये परसेंटेज है दोस्तों, क्योंकि मोबाइल ऐप में रिकॉर्डिंग थोड़ी देर पहले हुई थी और इस समय देखिए 68 बता रहा है, क्योंकि मैंने ब्राइटनेस बढ़ाई तो एक परसेंट जो, अ, बैटरी का वो ड्रॉप डाउन हो गया। और ये देखिए बिल्कुल सेम वही ऐप में भी है, सत्रह, अ, सात हज़ार अठारह किलोमीटर, और वही सेम देखिए बिल्कुल वही, अ, अ, जो इको मोड में 127 किलोमीटर है, अ, नॉर्मल मोड में 95, इस, अ, और स्पोर्ट्स मोड में 84 और हाइपर मोड में 69। बिल्कुल ऐप के साथ ये आपको कंफर्म हो चुका है। दोस्तों, अब हम इसमें, अ, रिव्यू करने वाले हैं कि जो ये OLA S1 PRO है, ये 7018 किलोमीटर चली, इस दौरान इसने कितने पैसे बचाए। और ये कंपैरिजन हम बाइक और कार दोनों के लिए करेंगे और जो कैलकुलेटर है वो आपकी स्क्रीन पे आपको साफ दिखाई देगा। दोस्तों, ये सब कैलकुलेशन हम आपको गाड़ी चलाते हुए दिखाते हैं और साथ में आपको ये भी दर्शन हो जाएंगे कि ये गाड़ी किस रोड पर चलती है। दोस्तों, वीडियो पूरा देखिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा बाद में।
इको मोड में चल रहा हूँ, अधिक से अधिक रास्ता मैं इको मोड में तय करने की कोशिश करूँगा, आ, क्योंकि रास्ता उबड़ खाबड़ है और इसमें हम तेज़ चल नहीं सकते हैं। अगर अगर तेज़ नहीं चल पाए तो क्यों ना एनर्जी को सेव किया जाए। इसलिए देखिएगा, मैंने अपनी गाड़ी इको मोड में ले रखी, देखिए ये इको मोड में, और इको मोड में ही मैं यहाँ पे चलता हूँ। आज का मैंने रिव्यू दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। सात हज़ार प्लस किलोमीटर दोस्तों मैं चल चुका हूँ और इसका मैं बिल्कुल जो कैलकुलेटर आपके सामने दिखाऊंगा कि मैंने कितने पैसे सेव किए। दोस्तों, आपको आश्चर्य हो जाएगा कि मैं अभी तक जो जिस पॉइंट पर मैंने वीडियो बनाया था, जो किलोमीटर टर्म में अगर हम बोलें तो सेवन थाउजेंड एटीन किलोमीटर तब गाड़ी कुल चल चुकी थी। अब थोड़ा ज़्यादा चल चुकी है, एक, एक दो किलोमीटर, क्योंकि मैं वहाँ से वापस आ चुका हूँ अपने विद्यालय से। तो उस में देखिए दोस्तों, मैंने कैलकुलेशन ऐसी की है कि अगर इससे पहले अगर आप ये समझना चाहते हैं कि EV पर किलोमीटर कितना खर्चा लेती है और जो और जो फ्यूल जो वाहन है उनमें कितना खर्चा होता है, तो दोस्तों आई बटन के ऊपर मैंने लिंक दे रखा है, आप उसको देख सकते हैं। उसमें मैंने जब पाँच हज़ार तीन सौ नवासी किलोमीटर पर जो इससे पिछला रिव्यू किया था उसमें मैंने ये बता रखा है, तो आप मैं उसको दोहराऊंगा नहीं, आप वहाँ पे जाके वो कैलकुलेशन देख लें। मैं यहाँ पे सीधे सीधे बताता हूँ कि जो हमारी EV है वो EV पर किलोमीटर केवल चौदह पैसा खर्चा आता है। बाइक तीन रुपये का फ्यूल जलाती है और अगर हम कार से आते हैं तो कार लगभग आठ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से फ्यूल जलाने का जो हमारा खामियाजा है वो वसूल करती है।
चलिए मित्रों, आप भी तैयार हो जाइए, कागज़ कलम लेके कैलकुलेशन शुरू करते हैं। चलिए शुरुआत EV से करते हैं कि हमारी EV ने सात हज़ार अट्ठारह किलोमीटर चलने में कितना खर्चा लिया, कितना खर्चा इसने लिया है। ये देखिए, जो हमारी EV है वो पर किलोमीटर चौदह पैसे के हिसाब से अब तक इसका जो कुल बिजली का खर्चा है वो आया है नौ सौ बयासी रुपये बावन पैसे मात्र। अब करते हैं बाइक की बात। बाइक चलती है तीन रुपये किलोमीटर और उसको सात हज़ार अठारह किलोमीटर तीन से गुणा करेंगे तो इसकी जो कैलकुलेशन आई, कुल खर्चा हो गया है इक्कीस हज़ार चौवन रुपये बाइक से चलने में। अगर हम बाइक से चलते तो इतना खर्चा होता। अब आते हैं कार पर। अगर कार से हम चलते तो आठ रुपये पर किलोमीटर का खर्चा होता और उसके हिसाब से कुल खर्चा होता दोस्तों छप्पन हज़ार एक सौ चौवालीस रुपये मात्र। दोस्तों, अब बात करते हैं कि हमें EV क्यों लेनी चाहिए। चलो मैं अपनी बात करता हूँ। मैं अपनी इस OLA S1 Pro से अभी तक 7018 किलोमीटर चल चुका हूँ, जहाँ पर हमने ये रिकॉर्डिंग की थी। तो दोस्तों, इस दौरान जो मेरा खर्चा आया चौदह पैसे के हिसाब से, अब तक मैंने जो खर्च किया है वो किया है नौ सौ बयासी रुपये बावन पैसे। और दोस्तों, अगर मैं रियलिस्टिक अगर हम कंपैरिजन करें तो टू व्हीलर ही से करेंगे, फोर व्हीलर से भी करेंगे, लेकिन वो इसके बाद पहले हम रियलिस्टिक जो कंपैरिजन है वो कर लेते हैं। तो अगर मैं बाइक या स्कूटी से आता तो वो तीन रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से फ्यूल जलाती, पेट्रोल जलाती और पर्यावरण को प्रदूषित भी करती, और उसका जो खर्चा आना था वो आता इक्कीस हज़ार चौवन रुपये। और दोस्तों, अगर मैं इसको अपनी EV के खर्चे से अगर माइनस करूं तो मेरी कुल बचत होती है बीस हज़ार इकहत्तर रुपये अड़तालीस पैसे मात्र। अगर मैं ये बचत कर सकता हूं तो दोस्तों आप भी कर सकते हैं, और साथ में जो पर्यावरण बचाने का पुण्य है वो बोनस में। अब बात करते हैं फोर व्हीलर की। फोर व्हीलर का कंपैरिजन टू व्हीलर EV के साथ करना थोड़ा हाइपोथेटिक होगा, लेकिन चूंकि मैं आता था, मैं कार से भी आता था, शुरू में मैं कार ही से आता था, तो उसका कंपैरिजन करना भी बहुत लाजमी बनता है। और, और इन पहाड़ों में फोर व्हीलर की जो रनिंग कॉस्ट आती है वो आती है आठ रुपये पर किलोमीटर। उसके हिसाब से जो कॉस्ट आएगी वो आएगी छप्पन हज़ार एक सौ चौवालीस, और उसको EV के खर्चे में अगर माइनस करेंगे, कार के मुकाबले EV में आने पर हमारी कुल बचत होगी पचपन हज़ार एक सौ इकसठ रुपये अड़तालीस पैसे मात्र।
दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आप अपनी राय कमेंट के माध्यम से ज़रूर दीजिएगा। कोई सवाल पूछना हो तो ज़रूर पूछिएगा। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी प्रेरणादायी लगा हो तो ईवी के बारे में सोचिएगा। अगर आप कोई नया वाहन खरीदना चाह रहे हैं तो थोड़ा रुकिएगा, ईवी की तरफ अपनी रिसर्च कीजिएगा और कोई भी एक ईवी जो आपके लिए सूटेबल हो उसको ख़रीदिएगा, पर्यावरण बचाइएगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो बनाने का उद्देश्य अगर कुछ सही लग रहा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और मिलते हैं दोस्तों अगले किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। नमस्कार।